दोस्तों ये Crazy For Reality बहुत बढ़िया भाइयों, इसे सब्सक्राइब कर दो। हाँ।
दोस्तों नमस्कार, मैं मन्नू आपका स्वागत करता हूं Crazy For Reality में। तो आखिरकार आसित मोदी के सरप्राइज का खुलासा हो ही गया, जैसा कहा था वैसा ही निकला है। खैर दोस्तों बात करते हैं आज के एपिसोड की। तो सीन कुछ ऐसा है कि भिड़े बच्चों को पढ़ाने की तैयारी करके उठता है तो जमीन पर एक पेन गिर जाता है। इससे पहले भिड़े उसे उठाए, माधवी के पैर से टकराकर वो पेन सोफे के नीचे घुस जाता है। इसीलिए माधवी और भिड़े झाड़ू लेकर उसे निकाल ही रहे होते हैं कि तब तक जेठालाल वहां पर आ जाता है और जेठालाल को लगता है कि माधवी ने भिड़े को झाड़ू लगाने की सजा दी है। खैर दोस्तों जेठालाल के दोस्त विनोद भाई का बेटा रोहन भिड़े से ट्यूशन पढ़ता है और भिड़े आजकल उसे बहुत ज्यादा डांट लगा रहा है, इसलिए जेठालाल भिड़े को समझाने आया है कि रोहन पर ज्यादा ध्यान ना दे, लेकिन भिड़े भी लकीर का फकीर है, आसानी से मानता नहीं है। खैर दोस्तों अगले दिन सुबह होती है और ये दिन भिड़े के लिए बिल्कुल ठीक नहीं होता। इधर माधवी गीला पोंछा लगाकर अंदर चली जाती है, तब तक भिड़े आकर उस जगह पर फिसल के धड़ाम से नीचे गिर जाता है। उसके बाद जब पीसी ऑन करता है तो नेट नहीं चलता, इस वजह से वो गणेश भाई को फोन करके डांट लगा देता है, जबकि सोनू और माधवी बराबर उसे ये बताने की कोशिश करते हैं कि स्विच ऑन नहीं किया है भिड़े ने, लेकिन वो सुनता ही नहीं है। और बाद में जब उसे पता चलता है तो भिड़े का पोपट बन जाता है। लेकिन दोस्तों भिड़े की परेशानी कम नहीं हुई, अभी उसे और परेशान होना है। डेस्कटॉप पर एक फोल्डर बनाया था उसने और वो पता नहीं कहाँ चला गया, मिल ही नहीं रहा है। सोनू उसकी हेल्प करती है और वो फोल्डर मिल जाता है। थोड़ी देर में ऑनलाइन क्लास शुरू होने वाली है, तब तक माधवी भिड़े के लिए नाश्ता बनाकर लाती है। इससे पहले भिड़े नाश्ता करे, आ जाता है उसके पास जेठालाल का फोन। भिड़े मेरे बाथरूम का पानी टुपुक टुपुक कर रहा है। अरे लेकिन मेरे घर में तो फोर्स के साथ आ रहा है। अरे तो मेरे घर में क्यों नहीं आ रहा है? अरे मुझे क्या पता। अरे तू सेक्रेटरी है, तुझे पता होना चाहिए। जेठालाल मैं गोकुलधाम सोसाइटी का सेक्रेटरी हूँ, गड़ा हाउस का नहीं। लेकिन दोस्तों जेठालाल जिद पकड़ के बैठा है कि आके देख ले, नहीं तो मैं मोर्चा लेकर तेरे घर आऊंगा। बेचारा मजबूर भिड़े जेठालाल के बाथरूम में जाकर देखता है तो पता चलता है कि टैप का मेन लीवर ही बंद था और चेक करने के चक्कर में भिड़े से शावर ऑन हो जाता है और भिड़े पूरा पानी से नहा जाता, पूरा गीला हो जाता है। जेठालाल पर बहुत भड़कता है, वो अपने घर निकल जाता है। इधर सोसाइटी कंपाउंड में उसे हाथी, सोड़ी और अब्दुल मिलते हैं, जो भिड़े को पूरा नहाया हुआ देखकर हंसने लगते हैं कि जेठालाल के घर गए थे नहाने के लिए। तब भिड़े उनको पूरी बात बताता है। अब सोड़ी जानबूझकर अब्दुल के हाथ से शैम्पू लेकर भिड़े के ऊपर उड़ेल देता है और अब्दुल को इशारे से पानी का पाइप चालू करवाकर सोसाइटी कंपाउंड में ही भिड़े को पानी से नहला देता है। ये वाला सीन बड़ा जबरदस्त था। अब दोस्तों अगले एपिसोड में देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि भिड़े को ऑनलाइन क्लास में फिर से कैसी कैसी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। आप इस बारे में क्या सोचते हैं अपनी राय comment बॉक्स में जरूर लिखिए और नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन दिख रहा है दोनों पर एक एक क्लिक जरूर कर दीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए Crazy For Reality.